हाव रूफीक्स वान प्लस सिक्स्टी मेक लरे कॉल नोट सेंट प्रावलिम नमस्कार डोस्तों सुवागर है अब सभी का तिकराच यूटूब चैनल पर तो दोस्तों अगर आपके मुबाइल पे भी कॉल करते वग कॉल नोट सेंट का प्रावलिम आते हैं नेट नोट प्रावलिम के वज़़े से भी ऐसा होता है या फिर पिर आ अपको क्या लिंग मिल जाएगा चलिए वीडियो शुरू करते हैं तो दोश्तों अगर ऐसा कोई भी problem होते हैं सबसे पहले आप थोड़ा सा rest कीजिए mobile को restart कीजिए restart करने के बाद दुबारा से try कीजिए अगर problem solve होते हैं तो ठीक है अगर नहीं होते तो जाइए setting phone service search कीजिए इसको update कर दीजिए update मैंने अलड़ी किया था लेकिन दुबारा से update आप दिरा चुका है तो आप भी update कर लेना उसके बाद check करके देखे अगर problem solve होते हैं तो ठीक है अगर नहीं होते तो जाइए setting उसके बाद आपको मिलेगा यहाँ पर app and notification तो यहाँ पर जाएए और यहाँ पर जाने के बाद आपको find out करना है see all apps पर जाके phone services ठीक है तो आपको यहाँ पर नीचे phone services पर जाना है storage पर क्लिक करना है clear storage पर क्लिक करते हुए ok कर देना है और उसके बाद bake करना है mobile को restart करना है दुबारा से check out करके देखना है आपका problem fixed हो जाएगा अगर fix हो जाता है तो ठीक है अगर नहीं होते तो mobile को यहाँ पर ठीक है यहाँ मोबाइल के जो network setting है उसको reset करें उसके लिए नीचे पर जाएए setting पर और उसके बाद system पर क्लिक करके आपको click करना है reset option reset wi-fi mobile and Bluetooth उसके बाद sim select करना है और reset setting पर क्लिक करना है उसके बाद mobile password भर के network setting को reset कर देना है उसी के साथ आपका problem भी fix हो जाएगा अगर problem fix हो जाता है तो ठीक है अगर नहीं होते तो mobile को safe mode पर reboot कर लिजिए उसके लिए power button को press and hold करके रखना है power off के switch को 2 seconds क्लिक करना है और ok कर देना है उसके बाद check करके देखे अगर solve हो जाता है problem ठीक है अगर नहीं होते तो mobile file के SIM को eject और insert भी करके देख सकते हैं ठीक है तो यह सारे चीसे आप फॉलो किजेगा wifi network पर जाए SIM and network को open किजिए preferred network टाइप पर जाके नेट्रों को 4G पर set किजिए या फिर आप तुझी पर set करके बाद में 4G switch कर सकते हैं ठीक है उसी के साथ दोस्तों आप जाए आपने SIM connection पर वाल्ट को enable किजिए नेट्रों operator पर जाके आप नेट्रों को manual network आप सेलेक करके देख सकते हैं automatic को बन करने से manual network मिलेगा अगर manual network सेलेक कर रखाए तो automatic सेलेक कर लिजएगा तो इस तरीके से नेट्रों सेलेक्शन करके आपका problem आप सॉल्फ कर सकते हैं तो यह था दोस्तों call not send का solution इससे definitely आपका problem fix हो जाएगा अगर सीम 1 पर यह problem आ रहा है तो सीम को भी switch कीजिए अपने slot में अगर सीम 1 पर आपका सीम है तो उसको सीम 2 पर set कीजिए और उसकी बाद ट्राइ करके देख सकते हैं ठीक है तो यह complete solution मैंने आपको दे दिया है सारे साथ मोबाइल सोफेर अपडेट नहीं है तो मोबाइल सोफेर को अंट पर अपडेट जरू कीजिएगा आज के लिए बस इतना ही उमीद करते हैं वीडियो आपको पसंद होगा थैंक्स फूर प्रेशपे मड़को प्सुट उिसमें साथ.